अलमोडा के लमगडा सुवाखान मोटर मार्ग में शुक्रवार देर रात एक दर्दनाक सड़क हाथसा हो गया हाथसे में तीन लोगों की मौके पर मौत हो गई मतकों में दो महलाएं वो चालक शामिल हैं जानकारी के अनुसार कार खटीमा से पिथोलागर की ओर जा रही थी रात करीब साड़े दस बजे लमगडा थाने से करीब पंद्रा किलोमीटर आगे पिथोलागर रोड में सांगर साहू वो दुबरॉली गाउं के बीच कार अन्यंतित होकर सड़क से करीब सो मीटर नीचे गहरी खाई में गिर गई हाथसे के दौरान वाहन में चालक समेट पांच लोग सवार थे हाथसे के कुछ देर बाद वहां से गुजर रहे एक युवक ने थाना लमगडा में सड़क दुर घटना वो रोड के तूटने की सूचना दी जिसके बाद थाना पुलिस मौके पर पहुँची हाथसे में सुनीता देवी उम्र 31 साल निवासी पिथोड़ागड एवं रजनी देवी उम्र 23 साल निवासी पिथोड़ागड की मौके पर मौध हो गई जबकि सुनीता देवी का साथ वर्षिय बेटा आरुस कुमार चालक प्रेम कुमार और आशिश कुमार को कार से निकाल कर सड़क तक पहुँचाया गया जिसके बाद तीनों को C.S.C. लंगड़ा पहुँचाया प्राथमिक उपचार के बाद तीनों को हायर सेंटर बेस अस्वताल के लिए रैफर किया रैफर करने के दोरान कार चालक प्रेम कुमार ने भी दम तोड़ दिया जबकि आसीस वह आरुस का बेस अस्वताल में उपचार चल रहा है डॉक्टरों के अनुसार दोनों को कमभीर चोटें आई है जानकारी की अनुसार घटना पर खाई इतनी भायं कट थी कि रात दो बजे SDRF को बुलाना पड़ा इससे पहले पुलिस रैस्क्यू कर रही थी करीब 6 घंटे तक रैस्क्यू ओपरेशन चला